हेलो गाइस, मैं हूं कोमल और Recipes Of Komal में आपका स्वागत है। मैं आज बनाने जा रही हूं मसाले वाले छोले, बिल्कुल अपने तरीके से। मैं कोई दूसरा तरीका आपको नहीं बताऊंगी, मैं आज आपको अपने तरीके से बताऊंगी। तो चलिए आज का वीडियो हम शुरू करते हैं। और शुरू करने से पहले मैं आपसे एक बार रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि प्लीज़ मेरी वीडियो अगर जो आपको अच्छी लगे तो लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलें। मेरे वीडियो के नीचे दिए गए बेल आइकन को क्लिक करके मेरे चैनल को तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, जिससे मेरे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और इसी तरीके की वीडियो मैं लेके आती रहूं। तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए आज का वीडियो हम शुरू करते हैं।
मसाले वाले छोले बनाने के लिए मैं ले रही हूँ अढ़ाई सौ ग्राम छोला, जिसको मैंने चार से पाँच घंटे के लिए फूलने के लिए रख दिया था। आप चाहे तो रात भर भी रख सकते हैं। और ले रही हूँ मैं, देखिए, आधा चम्मच के करीब Baking Soda छोले में डालने के लिए, इससे छोला आसानी से पक जाता है। और अदरक लहसुन का पेस्ट चार बड़ा चम्मच, दो मीडियम साइज़ के प्याज को मैंने अच्छे से पेस्ट बना लिया है। ये देखिए, अब हम लोग कुकर में डाल देते हैं अपना चना। मैं इसको काबुली चना बोलती हूँ। ये देखिए, अब इसमें हम लोग पानी डाल देते हैं और पानी डालकर इसमें हम लोग डाल देंगे अपना Baking Soda. थोड़ी सी ही Baking Soda डालें आप। और थोड़ी सी मैं नमक डाल रही हूँ, आधा चम्मच के करीब। एक दालचीनी का टुकड़ा, दो हरी इलायची और तीन लौंग। और इसमें डाल देंगे अब हम लोग थोड़ी सी लाल मिर्च आधा चम्मच के करीब और थोड़ी सी हल्दी आधा चम्मच के करीब। अब इसे ढक्कन लगा के हम लोग गैस पे चढ़ा लेते हैं इसी तरीके से और दो सीटी आने तक इसे अच्छे से पका लेना है। ये देखिए हमारा एक सीटी आ चुका है और हम लोग दूसरा सीटी का इंतज़ार करेंगे। ये देखिए अब दूसरा सीटी भी आने वाला है। ये देख सकते हैं हमारा दूसरा सीटी आ चुका है। अगर आपका छोला ना पका हो तो एक सीटी और लगा लें। और चलिए अब हम लोग कढ़ाई ले लेते हैं। ये देखिए अब इसमें हम लोग डाल देते हैं अपना रिफाइन ऑयल। मैं चार से पाँच बड़े चम्मच रिफाइन ऑयल ले रही हूँ और इसमें डाल रही हूँ एक दालचीनी का टुकड़ा, तीन हरी इलायची और तीन लौंग, एक तेज़पत्ता ले रही हूँ मैं और थोड़ी सी एक पिंच हींग।
और इसे अच्छे से मिला लेना है। हरी मिर्च मैं डाल दे रही हूँ। ये देखिए, बीच से मैंने हरी मिर्च में कट लगा लिया था और इसमें अब हम लोग डाल देते हैं प्याज का पेस्ट। इसे अच्छे से मिला लेना है और इसी तरीके से मिलाना है हमें। अगर जो आप चाहें तो प्याज को काट के भी डाल सकते हैं, पर पेस्ट बनाने से ज़्यादा ग्रेवी थिक होती है तो आप पेस्ट ज़रूर इस्तेमाल करें। ये देखिए, प्याज हमारा पक चुका है। अब इसमें हम लोग डाल देते हैं अदरक लहसुन का पेस्ट चार बड़ा चम्मच, और इसे अच्छे से मिला लेते हैं। देखिए, इसका बस कच्चापन हमें निकालना है और मसाले में मैं ले रही हूँ। देखिए, मसाले में मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देख सकते हैं आप, दो चम्मच जीरा पाउडर और दो चम्मच छोले मसाले। ये देखिए, मैं होममेड chhole masala ले रही हूँ और एक चम्मच काली मिर्च का पाउडर, दो चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, एक चम्मच हल्दी और एक चम्मच धनिया। मैं धनिया पाउडर कम डाल रही हूँ। ये देखिए, अब इसे अच्छे से मिला लेना है। चलिए, अब इसे हम लोग मिला लेते हैं अच्छे से, देख सकते हैं। और थोड़ा सा मैं इसमें पानी ऐड कर दूँगी, जिससे मसाला हमारा चिपके ना और अच्छे से पक भी जाए। ये देखिए, मैंने पानी डाल दिया है और इसे अच्छे से मिला लेना है इसी तरीके से। इसमें अब हम लोग डाल देंगे अपनी नमक। स्वाद अनुसार आप इसमें नमक डाल दें। मैंने छोले में भी नमक डाला है, इसलिए मैं थोड़ा सा नमक कम ले रही हूँ। अब इसे अच्छे से मिला लेना है। अगर जो मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर करना ना भूलें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। ये देखिए, मैंने ढक्कन लगा दिया था और चलिए मैं आपको खोल कर दिखा देती हूँ। ये देखिए कितना अच्छा कलर आ चुका है, ऑयल बिल्कुल निकलने लगा अच्छे से। चलिए इसे अच्छे से मिला लें, थोड़े थोड़े देर में इसे मिलाते रहें इसी तरीके से, जिससे मसाला हमारा चिपके ना। चलिए मैं आपको छोला दिखा देती हूँ कि हमारा छोला कितना अच्छे से पक गया है। ये देखिए, और इसमें से मैं दालचीनी का टुकड़ा निकाल लेती हूँ। ये देखिए, और चलिए मैं आपको छोला दिखा देती हूँ कितने अच्छे से पक गया है। देखिए, मैं आपको दिखाती हूँ। ये देख सकते हैं आप कितने अच्छे से पक गया है। बस इतना ही हमें पकाना है। प्लीज़ मेरी वीडियो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब करना मेरे चैनल को बिल्कुल भी ना भूलें। देखिए, मैंने छोला डाल दिया है और इसे अच्छे से मिला लेना है। अगर जो आपको छोले के साथ भटूरे की रेसिपी चाहिए, ऊपर मैंने आई बटन पे लिंक दे दिया है, आप जाकर मेरे भटूरे की रेसिपी देख सकते हैं। ये देखिए, अब इसमें हम लोग डाल देते हैं अपने कसूरी मेथी। थोड़ी सी आप इसको अच्छे से हाथ से क्रश कर लें, उसके बाद आप डालें इसमें। बहुत अच्छा टेस्ट आता है कसूरी मेथी से। और इसमें मैं डाल रही हूँ एक चम्मच बटर। बटर से छोले में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, आप ज़रूर ऐड करें और इसे अच्छे से मिला लें। चलिए अब इसको थोड़ी देर के लिए ढक लेते हैं। ये देखिए, मैंने दो मिनट के लिए ढक लिया था। ये देखिए कितना अच्छा सा बॉईल आने लगा है हमारे छोले में।
आप एक बार इस तरीके से बनाकर देखें, बहुत ही टेस्टी लगता है। देखिए मैं लास्ट में गरम मसाला डाल दे रही हूँ। मैं शाही गरम मसाला डाल रही हूँ। अगर जो आपके पास शाही गरम मसाला ना हो तो आप नॉर्मल गरम मसाला भी डाल सकते हैं। और इस पर अब हम लोग डाल देते हैं गार्निशिंग के लिए धनिया पत्ती थोड़ी सी। ये देखिए मैं डाल रही हूँ, मेरे पास थोड़ी सी थी इसलिए मैं थोड़ी ही डाल रही हूँ। आप चाहे तो थोड़ा और ऐड कर सकते हैं। ये देखिए अब इसे अच्छे से मिला लेना है हमें। देखिए हमारा छोला बिल्कुल रेडी हो चुका है। और देखिए देखिए अब हमारा छोला बिल्कुल रेडी हो चुका है सर्व के लिए। तो चलिए मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ। ये देख सकते हैं आप हमारा छोला, ये देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है हमारे छोले का। ये देखिए मैं भटूरे के साथ इसको सर्व कर रही हूँ। एक बार आप ज़रूर इस तरीके से मसाले वाले छोले बना कर देखें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।